दें, ओबीसी आरक्षण पर फिर होगी सुनवाई। ट्रिपल टेस्ट की रिपोर्ट पर कोर्ट में होगी चर्चा। चर्चा के बाद सुप्रीम कोर्ट सुना सकता है फैसला। सुप्रीम कोर्ट पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट के आकलन के बाद तय करेगा कि ओबीसी आरक्षण दिया जाए या नहीं। यह रिपोर्ट 12 मई को जमा कराई गई थी। कोर्ट ने कहा कि अगर रिपोर्ट में दर्ज आंकड़े आरक्षण दिए जाने के सुप्रीम कोर्ट के पुराने फैसले पर खरे उतरते हैं तो इस बारे के में चुनाव में ओबीसी आरक्षण की इजाजत दी जा सकती है। बेंच की उपलब्धता के लिहाज से कोर्ट में यह मामला कल या परसों सुनवाई के लिए फिर से लगेगा। तो एक तरीके से सरकार यहां पर राहत महसूस कर रही होगी और सरकार को जरूर यहां पर उम्मीद लग रही होगी कि अगर उनकी जो रिपोर्ट है वो स्वीकार हो जाती है तो कम से कम चौदह फीसदी का जो आरक्षण है जो मिल रहा था ओबीसी को, उसको दिलवाने में सरकार दोबारा से कामयाब हो सकती है। लेकिन अभी इंतजार करना होगा कोर्ट का, क्योंकि जो ट्रिपल टेस्ट है उसमें सरकार को एक आयोग का गठन करना था, उसके बाद जो ओबीसी की स्थिति है प्रदेश में वो बतानी थी। और अब आपको बता दें कि जो तीसरा नियम है जो कहता है ट्रिपल टेस्ट का, वो ये है कि किसी भी हाल में 50 फीसदी से ज्यादा आरक्षण की सीमा ना हो। हालांकि सरकार की तरफ से जो मांग की गई है वो 35 फीसदी तक की थी, लेकिन अगर 14 फीसदी भी मिल जाता है तो फिर सरकार जरूर राहत की सांस लेगी, क्योंकि एक तरफ जहां 27 फीसदी आरक्षण देने की बात हो रही थी, वो 14 फीसदी जो मिल रहा था वो भी हाथ से निकलता हुआ नजर आया। तो अब देखना यही है कि कोर्ट का क्या फैसला आता है। और अवनीश चौधरी इस वक्त हमारे साथ दिल्ली से जुड़ गए हैं और भोपाल से हमारे सहयोगी नितेंद्र शर्मा इस वक्त जुड़ गए हैं। अवनीश, जिस तरीके से स्वीकार हुई है ये याचिका और बेंच का गठन की बात कही जा रही है, ये किस तरफ इशारा कर रहा है? क्या सरकार के लिए थोड़ी राहत देने वाली खबर है?
जी बिल्कुल, राज्य सरकार के लिए राहत भरी खबर है। आज सुप्रीम कोर्ट में लंबी सुनवाई चली और जो पिछड़ा वर्ग आयोग की जो रिपोर्ट है उसके उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वह उसके आकलन के बाद तय करेंगे कि ओबीसी आरक्षण दिया जाए या नहीं। ये रिपोर्ट 12 मई को जमा हुई थी और ये भी कहा जा रहा है कि सरकार की तरफ से कहा गया कि जो ट्रिपल टेस्ट की जो शर्त है उसको हमने इस बीच ये जो समय गुजरा है संशोधन याचिका दायर करने के साथ, इसको हमने लगभग पूरा कर लिया है। ये तमाम दलीलें वहाँ दी गई, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अभी वो इस पूरे मामले को सुनेंगे और उसके बाद कल इस मामले पे संभवतः कल या परसों में फिर सुनवाई होगी। इस समय हमारे साथ दो एडवोकेट हैं जो इस मामले में एक याचिकाकर्ता की ओर से पेश हुए थे और दूसरे ओबीसी महासभा की ओर से एडवोकेट शशांक और एडवोकेट अरुण ठाकुर। एडवोकेट शशांक हमारे साथ हैं, सुनवाई में मौजूद रहे, इनसे जानते हैं कि शशांक जी आज जो पूरी सुनवाई रही वो कि उसमें सरकार की तरफ से किस तरह की दलीलें आई हैं और कितना हम उम्मीद कर सकते हैं कि ओबीसी आरक्षण को लेकर?
उम्मीद पूरी है और अब थोड़ा ऐसा लग रहा है कि पासा पलट रहा है, क्योंकि सरकार ने आज कोशिश करी और ओबीसी कमीशन की तरफ से सीनियर एडवोकेट मनिंदर सिंह जी ने अपने आर्ग्यूमेंट्स रखे और उन्होंने इस कोर्ट को समझाया कि किस तरह से हमने डेटा कलेक्ट किया है और ओबीसी निकाय चुनाव के अंदर ओबीसी आरक्षण जिंदा और जीवित रह सकता है इस चुनाव में भी। हम जो कि मैं मिस जया जी की तरफ से हमने आर्ग्यूमेंट किए, जो एक इंडिविजुअल पिटिशनर है ओबीसी के अंदर, और हमारा आर्ग्यूमेंट यह था कि एक पक्ष जो अभी तक रखा ही नहीं गया है इस मामले में, वो यह है कि 102 एवं 127 अमेंडमेंट के बाद ओबीसी कॉन्स्टिट्यूशन में प्रॉपरली आइडेंटिफाइड भी है और डिफाइंड भी है, तो फिर ट्रिपल टेस्ट की कोई आवश्यकता है भी या नहीं। इस पर कोर्ट का रवैया और क्वेश्चंस उन्होंने कोर्ट ने पूछे और इस पर सुनवाई अब कल जारी रहेगी। लेकिन ये एक महत्वपूर्ण पक्ष है। पक्ष यह है कि क्या ये जो कुछ हो रहा है इसकी आवश्यकता भी है या नहीं। और सरकार ने अभी अभी एक सौ सत्ताईसवां जो संविधान में जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया था उसके बाद कहानी पलट गई है। जब ओबीसी डिफाइंड है तो कृष्णमूर्ति जजमेंट कितना एप्लीकेबल है या नहीं, इस पर भी एक सवालिया निशान है। और आज हमने यही सवालिया निशान कोर्ट के अंदर भी हमने कोशिश करी कि ये सवाल इस पर उठे और बहस हो।
एडवोकेट अरुण ठाकुर भी हमारे साथ हैं, पूरी प्रोसीडिंग में रहे, उनसे भी बात करते हैं। और सर, आज की प्रोसीडिंग के जो अहम हिस्से हैं उस बारे में।
आज जो बड़ी महत्वपूर्ण सुनवाई थी, क्योंकि 10 तारीख को जिस तरीके से जजमेंट आया था जिसमें ये कहा गया था विदाउट ओबीसी वर्ग के साथ में इलेक्शन कराए जाएं, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है ओबीसी वर्ग के लिए, जो कृष्णमूर्ति जजमेंट में फाइव जजेस बेंच ने अपहेल्ड किए हैं, साथ ही साथ स्टैट्यूटरी राइट है। मगर चूंकि सरकार ने और कमीशन ने अपनी जो ड्यूटी है वो फुलफिल नहीं कर पाए थे, इस कारण से 10 तारीख का जो ऑर्डर आया था पर उसको लिए उन्होंने एक अमेंडमेंट पिटीशन फाइल की है, मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन लगाई है, तो शायद ये संभावना बनती है कि ओबीसी के रिजर्वेशन के साथ ही इलेक्शन हो। मगर मैं यहाँ पे फिर कहना चाहता हूँ, हम लोगों की तरफ से पक्ष रखा गया कि अगर कोई भी ड्यूटी ओबीसी कमीशन या ओबीसी से रिलेटेड कोई भी संस्था या मध्य प्रदेश सरकार अपना पक्ष तरी, सही तरीके से नहीं रख पाती है तो उसका खामियाजा मध्य प्रदेश के ओबीसी वर्ग को नहीं होना चाहिए। मध्य प्रदेश में लगभग इक्यावन परसेंट ओबीसी पॉपुलेशन है और जिसका बहुत ही कम रिप्रेजेंटेशन है पॉलिटिकली।
हम्म
बिल्कुल आपने सुना कि जो प्रोसीडिंग में एडवोकेट्स थे उन्होंने जो पूरी प्रोसीडिंग का जो आज का जो निचोड़ था वो बताया।
इसमें इसमें एक सवाल और है जो मैं चाहूंगा आप पूछें उनसे अवनीश, और सवाल यह है कि जो 50 फीसदी जो तीसरा पॉइंट है ट्रिपल टेस्ट का, उसमें तो कोई गुंजाइश नहीं है चेंज की, तो क्या 14 फीसदी मिल सकता है?
हालांकि अभी सुनवाई जारी है। जी
क्योंकि सरकार तो 35 फीसदी तक की मांग कर रही थी, क्या वो 35 फीसदी संभव है किसी भी सूरत हाल?
जी अरुण जी, एक सवाल है कि जो सरकार मांग कर रही है कि 35 फीसदी ओबीसी आरक्षण मिल सकता है, क्या ये संभव है किसी भी तरीके से?
नहीं, ये उन्होंने पहली गलती की थी और उसका आज ये जो जिस तरीके से दूसरी रिपोर्ट लेके आए हैं तो ये उन्होंने सुधार किया है और उन्होंने कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज जो ए, उन्होंने रिजर्वेशन देने की रिकमेंडेशंस की है, तो इस पे कोर्ट ने कहा कि नहीं, आप मैंने जो जो जजमेंट था, जो गबली का जजमेंट है मार्च का, इसमें कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज रिकमेंडेशन करनी थी, मगर जो पहली रिपोर्ट फाइल की गई थी वो एक उन्होंने 35% रिजर्वेशन एकदम से रिकमेंड कर दिया, इसीलिए वो रिपोर्ट रिजेक्ट कर दिया था। अब संभावना बनती है कि ओबीसी के रिजर्वेशन के साथ इलेक्शन लोकल बॉडी के हों।
जो 12 मई की रिपोर्ट है उसमें कितना रिकमेंड किया गया?
और रिकमेंड उन्होंने कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज किया है, जहां ओपी कैप रखा है 50%, समटाइम एससी एसटी के अगर पॉपुलेशन वहाँ 50% से ऊपर है तो वहाँ ओबीसी को 0%, मगर ओबीसी जहाँ पे काफ़ी अच्छी संख्या में है और एससी एसटी नहीं है तो वहाँ पे 27 से 35% भी रिजर्वेशन हो सकता है।
जी बिल्कुल, देखिए सेकंड रिपोर्ट जो उसमें दाखिल हुई है सुप्रीम कोर्ट में वो अहम है और उसी के ऊपर अब सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर रही है। और सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि उस रिपोर्ट में जो ट्रिपल टेस्ट की जो शर्तें हैं, जो परिसीमन है, उस पर आकलन के बाद इसके ऊपर फैसला आ सकता है, ताकि ये फैसला अपने आप में नज़ीर बने।
अभी अवनीश, एक, एक सवाल और जो बड़ा महत्वपूर्ण है वो ये कि अभी इस पूरे मामले में कितना समय और लग सकता है, क्योंकि कोर्ट ने ये कहा था कि दो सप्ताह में राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव की घोषणा करे, तो उस फैसले पर किसी तरह का जब तक ये केस चल रहा है फिर वो पेंडिंग में जाएगा, आ, क्या ये माना जाए?
आ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि आज भी सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने बोला। जी जी बिल्कुल, हाँ ये बड़ा सवाल है कि पिछली सुनवाई पे बोला गया था कि दो हफ्ते के भीतर राज्य निर्वाचन आयोग अधिसूचना जारी करे और चुनाव करवाए, और अब जब पिटीशन पे इस पर विचार हो रहा है संशोधन अर्जी पर, तो इसमें कितना समय लग सकता है और वो जो आदेश है पिछला चुनाव कराने का, वो कैसे इसके साथ साथ चलेगा या उस पर कोई रोक लग सकती है?
सर, इसी आदेश को लेके application for modification state government के द्वारा फाइल की गई है, जिसमें फर्स्ट प्रेयर ये थी कि जो डीलिमिटेशंस हो गया है जो इनका 2022 का, उसके साथ इलेक्शन कराने की परमिशन दी जाए। साथ ही साथ ओबीसी के जो वर्ग है मध्य प्रदेश में बहुत बड़ी तादाद में है, लगभग इक्यावन परसेंट आबादी है, उसके रिजर्वेशन के बिना, क्योंकि ये संवैधानिक अधिकार है और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये माना है कि ओबीसी वर्ग को ये संवैधानिक अधिकार है कृष्णमूर्ति जजमेंट में, तो उसके साथ ही इलेक्शन कंडक्ट कराए जाएं। तो इन सब बिंदुओं पे महत्वपूर्ण सुनवाई चल रही है। अगर मध्य प्रदेश सरकार की एप्लीकेशन और जैसा कि हम लोगों के जो आर्गूमेंट है अगर कोर्ट एक्सेप्ट करती है तो कोर्ट में ओबी कोर्ट ये डायरेक्ट कर सकती है कि OBC reservation के साथ ही इलेक्शन कराए जाएं। पर जो टाइम लिमिट की बात है तो उसमें एक दो हफ्ते ऊपर नीचे हो सकता है, मगर संभावना ये है कि विद इन टू वीक उनको इलेक्शन करने के लिए, कंडक्ट करने के लिए कहेंगे। साथ ही साथ चूंकि ऑलरेडी पहले से मिलता आया है ओबीसी को रिजर्वेशन, तो ये कोई जो मांग है ये नई नहीं है, तो इसमें कोई टाइम कंज्यूमिंग जॉब नहीं है ये। तो
बिल्कुल, और सुप्रीम कोर्ट इसलिए इस मामले की शीघ्र सुनवाई भी सुप्रीम कोर्ट में हो रही है। कल ये मैटर लगा है, बेंच के हिसाब से देखा जाएगा, अगर कल पॉसिबल नहीं हुआ तो परसों सुनवाई होगी।
मैं नितेंद्र के पास जाऊं।
जी
अवनीश, एक आखिरी सवाल और आप उनसे पूछिए, वो ये है कि चौदह फीसदी की तो गुंजाइश है मध्य प्रदेश में दिया जा सकता है, अगर इससे ऊपर एक्सीड किसी वार्ड में करना है या त्रिस्तरीय चुनाव में करना है किसी क्षेत्र के लिए, तो क्या फिर वहां पर एससी एसटी का घटाया जाएगा या पचास फीसदी से ऊपर किसी भी सूरत में आरक्षण दिया जा सकता है? इसको लेकर थोड़ा सा स्पष्टीकरण और लीजिए उनसे।
अरुण जी, एक सवाल और अहम है कि अगर 14 परसेंट की बात हुई है, अगर उसको लेकर अगर कहीं पे एक्सीड होता है 50 परसेंट से ऊपर, S C S T act हो गया, वहाँ घटाया जाएगा, वहाँ कैसे आप चीज़ें?
नहीं, मैंने फिर बताया आपको, ये कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज रिकमेंड किया है। सपोज वन कॉन्स्टिट्यूंसी में 50 परसेंट से ऊपर एस सी एस टी है तो वहाँ पे ओबीसी वर्ग को जीरो परसेंट रिजर्वेशन मिलेगा, पर वहाँ कहीं पे वो एस सी एस टी की परसेंटेज बहुत कम है तो वहाँ पे आप ये 35 परसेंट भी मिल सकता है। तो ये ऐसा कोई यार्ड स्टिक नहीं है कि मगर 50 परसेंट यार्ड स्टिक है, 50 परसेंट से एक्सेस नहीं हो सकता है, मगर जो बीच में कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज अपलिफ्ट हो सकता है, कम ज़्यादा हो सकता है।
हम्म, ठीक,
जी बिल्कुल, ये सीटों के हिसाब से तय होगा कि जहां जितनी संख्या है उसके हिसाब से जो रिपोर्ट बनेगी, जो आकलन होगा, उस तरीके से आरक्षण दिया जाएगा।
हम्म, ठीक। नितेंद्र भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नितेंद्र, जिस तरह की खबरें आ रही हैं, कम से कम जो पहले ये खबरें चल रही थी कि भाई पैंतीस फीसदी लेने गए, चौदह फीसदी भी हाथ से चला गया, वो चौदह फीसदी तो मिलता हुआ दिख रहा है फिलहाल जो स्थिति है। हालांकि सुनवाई होगी और सरकार की रिपोर्ट कितनी ठहर पाती है कोर्ट में ये भी देखना होगा, लेकिन फिर भी एक उम्मीद बन रही होगी सरकार को यहां से।
देखिए, स्वाभाविक रूप से आज जो सरकार ने रिपोर्ट प्रस्तुत करी है वो निकायवार रिपोर्ट प्रस्तुत करी है और सरकार ने साथ ही सुप्रीम कोर्ट में ये भी कहा है कि हमने हमारी ओर से ट्रिपल टेस्ट पूरा कर लिया है। ट्रिपल टेस्ट की जो शर्तें थी, पहली शर्त थी कि एक आयोग का गठन किया जाए, वो आयोग जनसंख्या के हिसाब से और पुराने हिसाब से जो है वो आकलन करे और किसी भी कीमत पर आरक्षण पचास प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आज जो निकायवार रिपोर्ट प्रस्तुत करी है सरकार ने, उसमें उन्होंने हर वार्ड, हर वार्ड का, हर कॉन्स्टिट्यूंसी का बताया है कि इस कॉन्स्टिट्यूंसी में इतनी जनरल पॉपुलेशन है, इतनी एससी पॉपुलेशन है, इतनी एसटी पॉपुलेशन है, इतनी ओबीसी पॉपुलेशन है और इस पॉपुलेशन के हिसाब से ओबीसी को कितना आरक्षण मिलना चाहिए। और इसमें दूसरा एक काम किया गया है कि जो पूरी रिपोर्ट तैयार हुई है उसको कहीं भी उसमें आरक्षण पचास प्रतिशत से ऊपर ना जाए, ये भी ध्यान दिया गया है। जैसे मान लीजिए कहीं बीस प्रतिशत एसटी का आरक्षण है और सोलह परसेंट एससी का आरक्षण है, तो उस रिपोर्ट को इस तरीके से बनाया गया है कि उसमें चौदह प्रतिशत ही ओबीसी आरक्षण रिकमेंड किया गया है और जहां पर एससी नहीं है या एसटी है नहीं है या जहां पर एसटी नहीं है केवल एससी है, तो उसको पूरा वार्ड वाइज बनाया गया है और इसीलिए आज वो रिपोर्ट जो है वो कंसीडर हुई है सुप्रीम कोर्ट में। और सरकार ने अपनी ओर से कहा है कि पचास प्रतिशत से अधिक आरक्षण नहीं जाएगा और ओबीसी को जो है वो वार्ड वार कितना आरक्षण दिया जा सकता है वो उस पूरी रिपोर्ट में उसने प्रस्तुत करा है। तो स्वाभाविक रूप से आज उस रिपोर्ट को जब सुप्रीम कोर्ट ने कंसीडर कराया और अभी आगे उस पर सुनवाई चलेगी तो राज्य सरकार के लिए एक बड़ी राहत की खबर है।
लेकिन नितेंद्र, जितना सुनने में आसान लग रहा है, शायद उस हिसाब से वार्ड वार डिसाइड करना बड़ा पेचीदा मसला हो सकता है, क्योंकि आपको तय तो पूरी सीट करनी है, वहां पर जनसंख्या अगर ओबीसी की ज्यादा है तो उस हिसाब से आप उसे रिजर्व कर सकते हैं। तो ओवरऑल क्या इतना इजी रहेगा और जो पूरी चुनाव की प्रक्रिया है क्या उसमें थोड़ा समय लग सकता है? और
नहीं नहीं, वो रिपोर्ट तैयारी कर ली है, मतलब जो करीब 600 पेज की जो रिपोर्ट है जो आज सुप्रीम कोर्ट में प्रस्तुत की गई, और उस रिपोर्ट को पहले ही तैयार कर लिया गया है, उसमें लगातार काम चल रहा था। जब ये पहली रिपोर्ट प्रस्तुत हुई थी तब तक ये वाली रिपोर्ट जो प्रस्तुत नहीं करी थी, और यही कारण था कि सुप्रीम कोर्ट ने पहली रिपोर्ट को सरसरी निगाह से देखने के साथ ही खारिज कर दिया था कि ये रिपोर्ट मान्य नहीं है, क्योंकि उनका साफ कहना था कि आप जो आकलन करें वो निकायवार आकलन करें, आप वार्ड वाइज आकलन करें, आप पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी का आकलन करके प्रस्तुत करें कि ओबीसी को आरक्षण क्यों मिलना चाहिए। पहली रिपोर्ट में सारी चीजें नहीं थी, दूसरी रिपोर्ट में सरकार ने अपनी एक्सरसाइज करके सारी चीजें डाल दी हैं। तो यदि सुप्रीम कोर्ट तैयार हो जाता है तो स्वाभाविक रूप से ओबीसी को आरक्षण मिल पाएगा, और जिस वार्ड में या जिस कॉन्स्टिट्यूंसी में ओबीसी कम है वहां पर कम आरक्षण, जहां पर ओबीसी जो है वो एससी और एसटी का आरक्षण मिला के 50% हो जाता है वहां ओबीसी को कोई आरक्षण नहीं मिलेगा। लेकिन जहां एससी और एसटी आरक्षण नहीं है वहां ओबीसी को 25 से लेकर और 35% आरक्षण भी मिल सकता है।
हम्म, बिल्कुल आरक्षण बढ़ सकता है। और अगर राजनीतिक लिहाज से देखें तो जिस तरीके से इस बार होमवर्क किया, हालांकि थोड़ा जल्दबाजी हो सकता है जब तक नतीजा ना आ जाए इसका, लेकिन यहां पर माइलेज भारतीय जनता पार्टी को मिल सकता है, क्योंकि कांग्रेस लगातार वो 27 फीसदी का राग अलापती थी कि हमने दिया और इन्होंने छीना, तो यहां से बीजेपी को कह सकते हैं एक माइलेज मिल सकता है।
देखिए, इस मामले में अगर देखा जाए तो जब तक अंतिम फैसला ना आए तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर ये फैसला आता है और ये ओबीसी के पक्ष में फैसला आ जाता है तो मध्य प्रदेश में ही नहीं, ये पूरे देश के लिए एक नजीर बनेगा कि यदि आपको आपके राज्यों के नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देना है।
हम्म हम्म मैं मैं नितेंद्र आपके पास आ रहा हूं। सनवर पटेल जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, बीजेपी के प्रवक्ता हैं। सनवर पटेल जी, स्वागत है आपका न्यूज स्टेट पर। और इस बार होमवर्क कर कर गई है सरकार बेहतर तरीके से, जिस तरह की खबरें सामने आ रही हैं। पहले आपकी जो याचिका थी जिस पर आपने कहा कि इसको दोबारा से सुना जाए, वो स्वीकार हुई। अब रिपोर्ट को भी सुनने के लिए तैयार हो गई है सरकार, तो राहत भरी खबर, कोर्ट माफ की जगह सुनने के लिए तैयार है, तो राहत भरी खबर है आप लोगों के लिए।
निश्चित रूप से देखिए, मध्य प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की सरकार पहले दिन से उसकी मंशा साफ है, कैसे पिछड़ा वर्ग के लोगों को आरक्षण मिले, इसके लिए प्रतिबद्धता के साथ वो कोर्ट में खड़ी है।
हम्म
अब हम उस दिन किस प्रकार से उनको 37 जिलों की ट्रिपल टेस्ट की रिपोर्ट के बावजूद हम ठीक से अपना पक्ष नहीं रख पाए या समझा नहीं पाए, तो हम उसको फिर से मॉडिफिकेशन के लिए गए हैं और परिणाम आपके सामने, जब नीयत साफ होती है तो ईश्वर साथ देता है।
हम्म
और इसीलिए कोर्ट ने भी आज, उस दिन भी हमको सुना है और आज भी लगता है कि पिछड़ा वर्ग के लोगों के हितों में ये फैसला आएगा और उनको संवैधानिक अधिकार के तहत उनको आरक्षण का लाभ मिल सकेगा।
आश्वस्त हैं इस चीज को लेकर आप कि फैसला इस बार आ जाएगा हक में?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से पूरी उम्मीद करते हैं हम कि पिछड़ा वर्ग के हक में फैसला आएगा।
हम्म। हम्म। लेकिन इसमें पेच वही है कि 50 फीसदी की लिमिट क्रॉस ना हो, इसलिए ये जो तरीका निकाला जा रहा है कि हम वार्ड वाइज कोशिश कर रहे हैं कि आरक्षण तय किया जाए कि भाई इसमें यहाँ जनसंख्या ओबीसी की ज्यादा है तो आरक्षण दिया जा सकता है, ये फॉर्मूला आपको लगता है कारगर हो सकता है?
जी हाँ हाँ बिल्कुल, ये ये मध्य प्रदेश में पहले भी चलता आया है।
हम्म।
देखिए, जहाँ मैं निवास करता हूँ वहां पर भी जिन वार्डों में अनुसूचित जाति वर्ग के लोग ज्यादा हैं तो वहाँ आरक्षण सिर्फ पुरुष और महिला में होता है।
हम्म। हम्म।
वहाँ हर बार आरक्षण की जो गोटी डलती है वो पुरुष और महिला में डलती है सिर्फ, लेकिन रहेगा वो अनुसूचित जाति का बात। इसी प्रकार से पिछड़ा वर्ग में भी हो सकता है।
हम्म।
ये जो तर्क रखा है, निश्चित रूप से इस तर्क के माध्यम से हम पिछड़ा वर्ग के लोगों को लाभ दिला पाएंगे।
हम्म।
यही प्रयास है और यही उम्मीद है हमको कि इस प्रकार का फैसला आएगा।
हम्म। कांग्रेस पार्टी पर आप लोग लगातार आरोप लगाते थे कि इन्होंने आरक्षण को रुकवाने का काम किया। इस बार जब चुनाव होंगे तो आपको लग रहा है कि ओबीसी के साथ होंगे और संपन्न होंगे, किसी तरह आप कोई कानूनी पेच नहीं फंसेगा, जल्दी हम देखेंगे कि निकायों में और त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में जनप्रतिनिधि चुने जाएंगे।
निश्चित रूप से निश्चित रूप से देखिए, ये तो सर्वविदित है, मध्य प्रदेश की साढ़े सात करोड़ जनता जानती है कि चलते हुए चुनाव को रुकवाने का पाप किसने किया है।
हम्म।
ये चुनाव जो हो रहे थे जिसमें सत्ताईस परसेंट आरक्षण के साथ हो रहे थे, उसको किसने रुकवाया? कांग्रेस के नेता ने रुकवाया। कांग्रेस के घोषित प्रवक्ता जफर सैयद साहब गए, जया ठाकुर गई और साथ में उनके जो राज्यसभा के सदस्य विवेक तन्खा जी, उन्होंने पैरवी की। तो ये तो सर्वविदित है, हमारे आरोप नहीं है। ये तो सर्वविदित है कि कांग्रेस ने चलते हुए चुनाव को रोक, रोकने का और पिछड़ा वर्ग के लोगों के साथ अन्याय करने का काम किया है, पाप किया है और मध्य प्रदेश की जनता उनको माफ नहीं करने वाली।
हम्म। हम्म। शुक्रिया आपका सनवर पटेल जी जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए। तो आश्वस्त हैं कि फैसला पक्ष में ही आएगा। नितेंद्र हमारे साथ लगातार जुड़े हुए थे। नितेंद्र, मैं चाहूंगा कि आप अपनी बात पूरी करिएगा। जिस बात का जिक्र हो रहा था कि बीजेपी को अगर फैसला आ जाता है पक्ष में तो एक बड़ी बढ़त चुनाव से ठीक पहले, क्योंकि बहुत समय नहीं है अब चुनाव में, एक बड़ी बढ़त मिल सकती है कम से कम इस मामले को लेकर अगर फैसला आ जाता है तो।
देखिए, इस इस चुनाव में अगर ये फैसला आ जाता है, क्योंकि अभी हम जो बात सारी कर रहे हैं वो इस पर कर रहे हैं कि कोर्ट क्या निर्णय करता है। अगर सुप्रीम कोर्ट ये निर्णय कर देता है कि ओबीसी को आरक्षण दिया जाए तो स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ी राहत होगी, क्योंकि चुनाव में जाने के पहले ही उनके पास ये कहने को होगा कि देखिए हम ओबीसी आरक्षण को बहाल करा कर लाए।
हम्म।
और कांग्रेस जो उन पर सबसे बड़ा आरोप लगा रही है या इस चुनाव का जिसे कहें कि सबसे बड़ा मुद्दा जो है ओबीसी आरक्षण बन गया है, तो शुरुआती बढ़त जो है हम ये माने कि भाजपा को मिल जाएगी। लेकिन मैं साथ में ये बता रहा था कि अगर ये फैसला आ जाता है तो ये स्वाभाविक रूप से पूरे देश के लिए एक नजीर बनेगा, क्योंकि महाराष्ट्र का अभी जो है कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर रद्द कर दी थी महाराष्ट्र की ओबीसी की रिपोर्ट और उन्होंने साफ कहा था कि बिना ओबीसी आरक्षण के चुनाव कराएं।
हम्म।
तो पूरे देश के लिए, पूरे राज्यों के लिए एक नजीर बनेगा कि आप किस प्रकार से आरक्षण दिया जा सकता है, आप कैसे कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज उसका आकलन करेंगे, कैसे वार्ड वाइज आकलन करेंगे, कहां पर कितना आरक्षण दिया जा सकता है, उसको पचास प्रतिशत की सीमा में रखा जा सकता है। तो अगर ये ऐसा होता है तो पूरे देश के लिए एक नजीर बनेगा ये।
हम्म, बिल्कुल पूरे देश के लिए एक नजीर बनेगा और जो कहीं ना कहीं अभी तक मसला उलझा हुआ था वो सुलझ भी सकता है, लेकिन इंतजार अभी करना होगा। लेकिन नितेंद्र, जो सवाल पूछा गया था वहां वकीलों से भी कि भाई अभी चुनाव आयोग तो अपनी तैयारियों में लगा हुआ है चुनाव कराने की, तो निश्चित तौर पर जब कल या परसों इस पर अगर सुनवाई होती है तो फिलहाल चुनाव को लेकर हम ये कह सकते हैं कि रोक की खबर भी आ सकती है जब तक पूरा फैसला नहीं आ जाता इस पर।
देखिए, इसकी संभावना फिलहाल कम दिखाई दे रही क्योंकि 10 तारीख को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था और उन्होंने दो हफ्ते में चुनाव आयोग को अधिसूचना जारी करने के लिए कहा है।
हम्म।
चुनाव आयोग की पूरी तैयारी है, मतलब आज अगर सुप्रीम कोर्ट कह दे तो वो आज चुनाव आयोग अधिसूचना नगरीय निकाय चुनाव की कर सकते हैं। साफ कहना है जो जो बीपी सिंह है, जो राज्य निर्वाचन आयुक्त, उनका कहना है कि हमने पूरी तैयारी कर ली है चुनाव कराने की। तो स्वाभाविक रूप से चौबीस तारीख तक का समय जो है वो चुनाव आयोग के पास है चुनाव की अधिसूचना जारी करने की।
हम्म।
और सुप्रीम कोर्ट लगातार इसकी सुनवाई इसीलिए कर रहा है कि सुप्रीम कोर्ट भी इस मामले में कोई जल्द निर्णय करना चाहता है। तो कल या परसों में यदि इसका निर्णय आ जाता है तो चुनाव की घोषणा जो है वो चौबीस तारीख के पहले चुनाव आयोग नगरीय निकाय चुनाव की घोषणा मध्य प्रदेश में कर देगा।
हम्म। हम्म, बिल्कुल इसकी जल्द घोषणा भी हो सकती है। और नितेंद्र, सवाल इस बात को लेकर भी कि कांग्रेस पार्टी के लिए किस तरह की स्थिति बनेगी अगर ये फैसला आ जाता है। हालांकि कांग्रेस पार्टी कहती है कि जो हमारे नेता हैं, हालांकि वो वकील के तौर पर वहां पर गए थे, कोई पार्टी बनकर नहीं गए थे, और वो जो रोटेशन का पूरा मसला था या जो परिसीमन का मसला था उसको कोर्ट में लेकर गए थे, आरक्षण को लेकर वो कभी नहीं गए कोर्ट में। ये अब कांग्रेस पार्टी के लिए किस तरह की स्थिति बनेगी यहां से, क्योंकि अभी तक तो ये कह रहे थे कि सरकार ने होमवर्क नहीं किया, हमने सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिया, लेकिन बड़ी फजीयत हो सकती है इसके बाद बीजेपी निशाना साधने में पीछे नहीं हटेगी।
देखिए, इसके लिए हमें दूसरे राज्य जाना पड़ेगा। छत्तीसगढ़ में हाल ही में पंचायत के और नगरीय निकाय के चुनाव कंप्लीट हुए हैं, ओबीसी आरक्षण के साथ कंप्लीट हुए हैं।
हम्म।
तो कांग्रेस इस मामले में कहकर ये कहकर नहीं बच सकती कि हम रोटेशन के लिए गए थे, हम आरक्षण के लिए नहीं गए थे और रोटेशन पर आरक्षण का फैसला आ गया। तो स्वाभाविक रूप से कांग्रेस सुप्रीम कोर्ट में गई थी। अगर कांग्रेस सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाती तो शायद मध्य प्रदेश के चुनाव भी हो गए होते।
हम्म।
कांग्रेस सुप्रीम कोर्ट में गई थी एक अध्यादेश को लेकर जो राज्य सरकार लाई थी, जिसमें परिसीमन और रोटेशन जो है वो किया गया था, उसके खिलाफ कांग्रेस गई थी। लेकिन जब इस बात को कोर्ट में उठाया गया और सुप्रीम कोर्ट में जब महाराष्ट्र मामले की सुनवाई चल रही थी और गवली प्रकरण का बात की गई और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जैसे महाराष्ट्र में ओबीसी आरक्षण के बगैर चुनाव होंगे वैसे मध्य प्रदेश में भी कराए जाएंगे, तो स्वाभाविक रूप से कांग्रेस इस बात का जवाब तो देती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के पास कांग्रेस को पर हमला करने के लिए एक बड़ा तथ्य है, बड़ा तर्क है कि आप सुप्रीम कोर्ट क्यों गए थे।
हम्म।
तो इसलिए अगर ये फैसला आ जाता है तो स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पर जो आरोप लगा रही है उसको और तेज कर सकती है।
हम्म
साथ ही कांग्रेस इस बात को लेकर जो है वो जो एक बड़ा आज हमला कांग्रेस लगातार कर रही है कि ओबीसी आरक्षण भाजपा की वजह से खत्म हो गया, कांग्रेस का वो हमला समाप्त हो जाएगा।
हम्म बिल्कुल, कांग्रेस जिस तरीके से निशाना साध रही थी और अगर ओवरऑल हम विधानसभा चुनाव के लिहाज से देखें नितेंद्र, अगर जो भी इस पर फैसला रहता है, ओबीसी अगर इक्यावन फीसदी हैं, दोनों पार्टियां इस चीज को स्वीकार करती हैं, तो कितना बड़ा इंपैक्ट चुनाव में इसका पड़ता है। हालांकि बीजेपी ये सफाई देती है कि हमने तो तीन तीन मुख्यमंत्री दे दिए ओबीसी से, कांग्रेस पार्टी ने क्या दिया, तो कितना बड़ा इंपैक्ट इस पूरे मसले का रहता है, क्योंकि अभी जो आ, पूरी राजनीति मध्य प्रदेश की दिख रही है हमें, वो ओबीसी पर केंद्रित दिख रही है।
जी बिल्कुल बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश जो है इस समय यहाँ पर पूरा जो ओबीसी वर्ग जो है उस पर कहीं ना कहीं केंद्रित जो है राजनीति, क्योंकि अगर ये भी हो सकता है कि 48 प्रतिशत ओबीसी की ओबीसी आयोग की रिपोर्ट में बात कही गई है, या कांग्रेस कह रही है कि ओबीसी छप्पन प्रतिशत है, या एनएफएचएस की सर्वे की रिपोर्ट आई है उसमें ओबीसी को बयालीस परसेंट बताया गया। लेकिन इन सारे तर्कों में या इन सारी रिपोर्ट में एक चीज तो तय है कि मध्य प्रदेश में बड़ी संख्या में ओबीसी हैं जो सरकार बनाना या सरकार हटाने को तय कर सकते हैं। तो भाजपा हो या कांग्रेस, उनके लिए ओबीसी वर्ग कितना महत्वपूर्ण है इससे साफ नजर आ रहा है। तो 2023 के चुनाव में भी यदि ये जो भी फैसला आता है उसका इंपैक्ट 2023 के विधानसभा चुनाव पर पड़ेगा। ये बिल्कुल तय है कि जो भी फैसला आएगा उसका असर 2023 के चुनाव पर होगा।
हम्म बिल्कुल, इसका निश्चित तौर पर फर्क पड़ेगा। शुक्रिया आपका नितेंद्र जुड़ने के लिए। और एक बार फिर से दर्शकों को पूरा मामला बता देते हैं कि क्या हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट में जो सरकार ने अपनी याचिका लगाई थी कि आप मॉडिफिकेशन कीजिए अपने फैसले पर, पहले उसको स्वीकार किया गया। उसके बाद सरकार ने कहा कि हमने ट्रिपल टेस्ट किया है और उसको आप एक बार जो आंकड़े हम पेश कर रहे हैं उस पर देखिए, क्योंकि इस बार निकायवार जो डेटा है वो सरकार की तरफ से दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और अब उन्हीं डिटेल्स जो सरकार की तरफ से दी गई हैं उसी पर सुनवाई होनी है। और अगर वो डिटेल सही लगती है कोर्ट को तो उसके बाद आरक्षण का जो रास्ता है वो खुल सकता है और ओबीसी आरक्षण के साथ चुनाव हो सकते हैं मध्य प्रदेश में, त्रिस्तरीय और निकाय चुनाव। इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि भाई बाय लॉ आरक्षण है ओबीसी का, तो सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले पर भी अब देख सकता है कि क्या देश भर में जो निकाय और त्रिस्तरीय चुनाव हैं उनमें एक नजीर पेश हो सकता है। ये जो फैसला मध्य प्रदेश के लिए आएगा कि वहां भी क्या आरक्षण का रास्ता खुल सकता है, क्योंकि महाराष्ट्र का मामला अभी भी अटका हुआ था। तो ये बड़ा फैसला है जो आने वाला है और इसका असर न सिर्फ मध्य प्रदेश पर बल्कि पूरे देश पर पड़ेगा। छोटे से ब्रेक लिए यहां पर रुकेंगे, खबरें लगातार जारी हैं।